नमस्कार दोस्तों, जम्मो कश्मीर में आतंगवादी हमले अब रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं, तीन में तीन अटैक्स हो चुके हैं, क्या ये कोइंसिदेंस है कि भारत को उसकी नई सरकार मिली और ये वही सरकार है जिसने आर्टिकल 370 को हटाया था, जिसने कोशिश की ह जम्मो कश्मीर का और इंटीग्रेशन करने की बाकी कंट्री के स्टेट्स के साथ, और इसी सरकार को चैलेंज करने के लिए लगातार तीन दफे हमले हो चुके हैं, क्या आटिकल 370 को हटाना आतंगवादियों से संबंधित नहीं था, क्या आटिकल 370 को हटाने का मकसद ये चाहते हैं कि आर्टिकल 370 को हटाने से आतंगवात कम नहीं हुआ है इन सब के बारे में आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे हमें पता है कि 9 जून को जिस दिन भारत को उसकी नई सरकार मिल रही थी जस्ट फ्यू मोमेंट्स जब हमारे प्रधान मंत्री ओथ लेने वाले थे उससे पहले एक बहुत ही दर्दनाक घटना हुई रियसी में रियसी में श्रधालू शिफखोडी मंदर से शिफखोडी एक श्राइन है बहुत इंपॉर्टेंट हिंदू पिल्ग्रिमिंट साइट है वहां से हिंदू तीर्थ यात्री आ रहे थे और उनके उपपर एक भयानक आतंगवादी हमला हुआ जिसमें कम से कम नौ लोगों की मौत हो गई और कम से कम 38 लोग घायल हो गए 38-40 लोग इसमें घायल हो गए दुक्की बात यह है कि इसमें एक 2 साल का छोटा बच्चा भी नहीं है कि आतंगवाद होता क्या है जिसको पता जो अपने मा की गोद में शायद बैठा होगा काफी खुशनमा माहौल होगा उससे सोचा भी नहीं होगा कि यह ट्रिप उसकी लाइफ की आखरी ट्रिप हो जाएगी क्या यह हम सब के ऊपर एक बहुत बड़ा शेम नहीं है कि हम अपने बच्चों को एक normal atmosphere नहीं दे पा रहे हैं इसके बारे में हम चर्चा करेंगे देखो यह जो क्षेत्र है रियसी का यहीं पर हमला हुआ था जब श्रद्धालू शिव खोडी से वापस आ रहे थे शिव खोडी एक श्राइन है और जेनरली यहां पर लोग जाते ह है तो यहीं से यह वापस लोट रहे थे तो यह जो बस आ रही थी एक टर्ण पे थोड़ी सी धीमे हुई जैसे ही यह टर्ण पे धीमे हुई यहां पर तीन से चार masked militants या आतंगवादियों ने हमला कर दिया इस बस के उपर कुछ लोगों की मृत्यू हो गई कुछ लोग इ चारा बचाने की उसने कोशिश की पर उसकी भी मृत्य हो गई बस गौर्ज में गिर गई काफी लोगों ने बस प्रिटेंट किया कि हमारी मृत्य हो चुकी ताकि वहां से militants चले जाए और वो अब अपना order भी बताते हैं तो जब यह particular incident हुआ यह पहली बार नहीं है 2022 में भ यहां पर ब्लांट किया गया था और बांब ब्लास्ट वार्ट जिसमें कुछ लोगों की मिर्टि हो गई थि उसमें इसके अलावा अभी हली में डोडा में साथी साथ यहां पर कठुआ का जो इलाका है यहाँ पे भी CRPF के बटाइलिंस पे हमला हुआ है और यह हमला क्यों हुआ है क्योंकि यहाँ पे अभी रीसेंटली CRPF ने ओपरेशन्स लॉंच किये है कि पीर पंजाल में जो खेत्र हैं जहां से आतंगवादी छुपके हमला करते है वहां से उनको धून निकालना है क्या हमने कभी सोचा था जो हिमाले हमारी इत्ती रक्षा करता था उसी हिमाले की वज़े से एक सिक्यूरिटी चैलेंज भी खड़ा हो जाएगा और यहां पे जिस प्रकार के राइफिल्स का इस्तमाल किया गया है यह अमरीकी गन्स है यह हमला 53 लोगों को शिफ खोडी गुफा मंदिर ले जा रही थी बस पर यह हमला हुआ 9 लोगों की मृत्य हो गई 33 से 38 की रेंज है जिसमें घायलों की संख्या रखी हुई है रियासी क्षेतर के उपरी जंगली इलाकों में जहां पहुचना और तलाशी लेना मुश्किल है इसमें कम से कम दो आतंगवादी छिपे हुए है उन्हें डूरने के लिए बड़े पैमाने पे तलाशी जारी है और यह पीर पंजाल का एक शेतर है जो घना है जहां पे हम ढूर नहीं पा रहे हैं आतंगवादियों को यहां पे सबसे ज़्यादा आतंगवादी हमले होते है और एक चीज़ आप ध्यान रखेगा क्योंकि यह जो खेतर है रियासी का, रजोडी का यह सारा खेतर इसी वज़े से बहुत ज़्यादा ग्रस्त है क्योंकि यहां पे पीर पंजाल का विस्तार है पीर पंजाल के विस्तार होने की वज़े से यह जो forest है, यह densely forested area है और पीर पंजाल हमको पता है, यह लगू हिमाले का हिस्सा है, यह भी याद रखेगा, यह लगू हिमाले का हिस्सा है और यहाँ से ही attack करके वापस से छुप जाते हैं, इन्हीं जंगलों में वापस से आतंगवादी छुप जाते हैं, ठीक है, इसको याद रखेगा जम्मु कश्मीर में इस साल आम नागर को उपर यह सबसे बड़ा घातक आतंगवादी हमला है दिक्कत की बात यह है कि रजोड़ी और पूच का जो खेतर है वो जाना जाता है कि यहाँ पर यहां बहुत ज्यदा आतंगवादी देखने को मिलते नहीं है अब वैशनो देवी के बात करते हैं क्योंकि ह 112 पिल्ग्रिमेट साइड है और यहां करोड़ो लोग हर साल जाते हैं अगर चाहिए प्लग्रिम सक नहीं प्राचीन मंदर भारती राजित जम्मू कश्मीर के रियासी मंदल में कट्रा नगर में स्थित हैं, तो यह कट्रा का जो क्षेत्र है यहाँ पर वैशनो देवी का मंदर मौझूद है, इन पहाडियों को त्रिकुटी पहाडिया कहा जाता है, यही पर लगभग 5200 फीट की रूप मा वैशनो देवी, जिनने त्रिकुटा और वैशनवी नाम से भी जाना जाता है, देवी को समर्पित मुख्य पवित्रम हिंदू मंदरों में से एक है, यह धार्मिक स्थल की आराध्या देवी, वैशनो देवी का सामानिता, मातारानी, वैशनवी, दुर्गा तथा शेरा वाली माता जैसे अनेक नाम है, साथी साथ वेट पुराणों की हिसाब से मंदर 108 शक्ती पीठ में भी शामिल है, भारत में तिरुमला वेंक टेश्वर मंदर के बाद दूसरा सबसे देखा जाने वाला धार्मिक तीर्थ यही स्थल है, तो यह याद रखेगा क्योंकि इससे बन सकते हैं, other than that हर वश देश भर से एक करोर से अधिक तीर्थ यात्री कट्रा पहुचते हैं मातारानी के दर्शन के लिए, इसके अलावा पूरा कट्रा शेहर बहुत सारे होटलों से इसलिए डॉटेड है, क्योंकि यहाँ पर इंडस्ट्री भी इनकी टूरिजम से ही बनी हुई है, माता के दर्शन करने के लिए, लोग लगभग 14 किलो मीटर की चड़ाई करते हैं और भवन तक पहुचते हैं, ठीक है, और यहीं इसी दौरान जब वो जाते हैं, तो शिफ खोरी की जो श्राइन है, उसको भी यह दर्शन करते हैं, यहीं शिफ खोरी की श् 2007 से अस्तित्यों में आया है, इस यह मुख्य रूप से एक पहाडी जिला है, पहाडी है और बहुत सारे जंगल भी हैं इसमें, रियासी में कई एतिहासिक स्थान भी हैं, जो सांस्कृतिक और धार्मिक महत्व रखते हैं, श्री माता वैशनो देवी तीर शिफ खोरी जम्मु कश्मीर में उगरवाद अभी भी कंट्रोल में, काफी तो आ गया है पहले से, पर जिस तर पे हम इसे ले जाना चाते हैं, यहां उगरवाद अभी भी चल रहा है, पाकिस्तार ने शुरू से ही जम्मु कश्मीर क्शेत्र को सीधे सैन टकराओं के जरिये अस्थर कर करने की कोशिश की है, जब हम बात करें, जम्मु कश्मीर को अलग किया गया था, उसकी जो स्थिती थी, पूरी तरह से हमको परिपूर्ण रूप से पता नहीं थी कि यह पाकिस्तान में जुड़ेगा कि भारत में जुड़ेगा, क्योंकि यहां के राजा हिंदू थे, पर आबादी थी, यहां की सबसे मेजॉरिटी पॉपिलेशन जो थी, वो मुसल्मानों की थी, तो यहां पर रेफेरेंडम होने वाला था, बट जम्मु कश्मीर में रेफेरेंडम होने के पहले ही, पाकिस्तानी पश्टून ट्राइब्स ने यहां पर हमला कर दिया, जिसकी हैं भारत से, तो यह क्या करते हैं, यह जो टेरिरिस्ट हैं, उनको अपने स्ट्राइजिक असेट्स की तरह यूज करते हैं, तो यह याद रखना है कि स्ट्राइजिक असेट्स की तरह प्रयोग किया जाता है, कि इनको जो भी इनके सारे संगठन हैं, लश्कर-e-तॉइबा अगर वो सोचते हैं कि हम पूर्ण रूप से एक फुल फ्लेज़ेड वार में नहीं जीच सकते हैं तो यहां आतंगवादियों से अपनी इस एक्छा को पूरी कर सकते हैं कि कल के दिन भारत अगर कश्मी रखता भी है तो चैन से ना जी पाए 1971 की युद्ध में पाकिस्तान को इसलिए अपमानित होना पड़ा क्योंकि पूरी पाकिस्तान को एक अलग राष्ट बना दिया गया जिसे भारत की एहम भूमिका थी इन सभी सैने टक्रावों के बाद पाकिस्तान को यह एहसास हो गया कि भारत के साथ सीधे सैने युद्ध मे अतलब बेसिकली जम्मू कश्मीर को भारत से अलग करने का पूरा प्रावधान मनाता है। नामक कश्मीरियों के एक अशन्तुष्ट समूह के अस्तित्व का इस्तमाल पाकिस्तान के उग्रवात के लिए किया गया। यह चाहते तो थे भारत से अलग होना पर पाकिस्तान ने इनको उग्रवादी बना दे कि भारत में रहके अब भारत को परिशान करिये। यासिन मलिक जेके एलफ का एक नेता था जिसने कश्मीर में उग्रवाद को संगठित किया इसने हर प्रयास किया कि किस प्रकार से भारत के खिलाफ जितना नेरेटिव बन सके जम्मू कश्मीर में उतना बने यहां पर सैनुक को के उपर हमले के साथ साथ मदर्सों में भी बच जिदों का गलत प्रयोंक किया जाता था, जिस प्रकार से स्पीकर्स पे किन-کिन दिनों पर क्या-क्या होना चाहिए, किस प्रकार का उग्रवाद दिखाना चाहिए, सारी चीजें होती थी। इसमें बहुत बड़ा हात यासिर मलिक कर रहा है। ठीक है और जम्मु कश्मीर के आजादी की मांग की लेकिन बाद में यासिन मलिक ने हिंसा के रास्ते की निंदा की जिए पहले हिंसा को बाद में इसने बोला हम हिंसा की निंदा करते हैं और विवात को सुलजाने के लिए शांती वारता में भी विश्वास किया लेकिन पाकिस्तानी खूफिया एजंसी घाटी में नए आतंगवादी संगठन स्थापित होने लगे जैसे हिस्बुल मुजाहिदीन, लश्कर-े-तौइबा, जैश-े-मुहमद, ठीक है यह जादा तर जो संगठन है भारत में इनको टेरिरिस्ट और्गिनाइजेशन का नाम दिया गया है और यही आतंगवादी संग लगातार हमले कराता जा रहा है जम्मो और कश्मीर मैं आतंगवादी संगठनों के वित्व पोशन और प्रशिक्षन में पाकिस्तान की प्रत्यक्ष भाहगिदारी रही है दिक्कत यह है कि हमीरेसेंट ली लीहमने डिसाइड कि महीं बिलाएंगे अपने ओठ सेरिमनी में पाकिस्तान इनके साथ वारता करना बहुत ही मुश्किल है विकास की कमी की वज़े से एक शेत्र कर सैने करिंड की वज़े से की कमी है और बेरोजगारी ने कश्मीरी युवाओं को आतंगवादी समू के लिए आसान शिकार बना दिया तो जहां पर एकनॉमिक वैक्यूम है फॉर शोर है कि वहां कभी ना कभी रैडिकलाइजेशन आएगा ही आएगा अफजल गुरु की फासी के दौरान युवाओं निका विरोध आतंगवाद बुरहानवानी के लिए सहनभूती रैली या दर्शाता की कश्मीरी शेत्र में कितने व्यापक तोर से यह कट्टरपंथ बहुच चुका है in fact हमारी उनिवर्शिटी इस के थ्रू भी ऐसे उग्रवादियों को भीजा जाता है जिन उनिवर्शिटी इसका विद्ट पोशन गॉवर्मेंट ऑफ इंडिया गॉवर्मेंट को सर्फ करने के लिए कंट्री को सर्फ करने के लि पर हमले 600 से घटकर लगभग 300 रह गए हैं, तो यहां डेटा जूट नहीं बोलता है, बट हाँ, जितने व्यापक तौर से हमें से minimize करना चारे वो नहीं हो पा रहा है, 2019 को इसले लिया क्योंकि इसी समय हमने abrogation of article 370 किया था, यानि कि article 13370 जो कि एक समवेधानिक पर temporary प्रावधान था, कि जम्मू कश्मीर का अलग विधान, अलग प्रधान होगा, अलग तरह से यह चलेगा, खुद के अपनी rules and regulations के थूँ चलेगा, यह हटा दिया गया, क्यों? क्योंकि भारत भाई एक संप्रभुता को दिमाग में रखता है और यह temporary provision था, जब 370 हटाया गया, दिमाग में यही था कि यह भारत का है, भारत का हिस्सा है, तो भारत यहां कुछ भी कर सकता है इस बीच नागरिकों के खिलाफ लक्षित हमले चिंता का विशय बने हुए थे, क्योंकि 2019 में हमने जब abrogation किया तो हम चाहते थे कि बाकी सारे स्टेट से भी लोग यहां आंके एक दूसरे के साथ मिश्रित हों, एक प्रेम का भाव बढ़े, पर वहां पे उन लोगों को रहने नहीं दिया जाता वहां पे आतंगवादी हमले, in fact, civilians पे भी होते हैं, यहां से कोई मजदूर वहां काम करने जाता है, उसमें भी हमले होते हैं, देखो, fewer injuries, fewer injuries, deaths among security forces, अगर हम compare करें, 52 months before, जब हमने abrogation किया था, article 370 का, जब Jammu Kashmir को statehood से हटा के, हमने केंदर शासित प्रदेश कर दिया था, अगस्त पाच, 2019, 52 months after August 5, 2019, तो यहां पे terrorist initiated incidents, यानि की आतंगवादी जो हमला शुरू करते हैं, attacks on civilians, 193-156 हो गए, civilian casualties, 234-131 हो गई, civilian injuries, 1300-422 हो गई, encounter 390-330 हो गई, security forces को जो चोट लगी है, 1098-334, और यहां पे data जूट नहीं बोलता है, data is important, इसलिए मैं कहती हूँ कि continuously classes करी है हमारी, जो पीर पंजाल का क्षेतर है, यह लगू हिमाले का पार्ट है, लगू हिमाले, और यहां दिक्कत यह है कि व्यापक तोर से, यह आजात कश्मीर का जो पे भी फैला हुआ है, जहां से पाकिस्तान से militants पीर पंजाल के क्षेतर में आके भारत में specific areas में, जैसे कि पूँच, रजौरी, यह सारे areas में आके अपना stronghold बना चुके हैं, इन्हीं जंगलों में वो घुसे रहते हैं, यहां से attack करते हैं और वापस चले जाते हैं, तो य यहां पे पीर पंजाल बहुत बड़े एक चुनोती बन चुका है, पीर पंजाल हिमालेस का बहुत important area है, और यहां पे पीर पंजाल क्षेतर में security forces को operation करना बहुत मुश्किल होता जा रहा है, पीर पंजाल क्षेतर के बागी हिस्सों की तरह ही या इलाका भी पहाड़ी और खरतनाक है, रियासी का क्षेतर, जहां घने जंगल आम तोर पर हमलावरों के पक्ष में ही काम करते हैं, क्योंकि यहां से हमला करके छुप जाना बहुत आसान होता है, दोजार एकिस से जम्मू के पीर पंजल क्षेतर के रजौरी और पूछ जिलों में आतंगवादी द्व 1990 के दशक के मद्ध है, और 2000 के दशक की शुरुवात में उगरवादियों की भयावाता कानुभव किया, जब उगरवादियों ने इस शेतर में हिंदू का कई बार नरसंगार किया, हम कश्मीरी पंडितों को कैसे भूल सकते हैं, कश्मीरी पंडित आज भी अपने देश में refugee बन के रह रहे हैं, उनका सब कुछ छिन गया, जब भी हमने उन्हें रिलोकेट करने की कोशिश की, वहाँ से एक भारे retaliation आया, जिसके लिए एक movie भी बनी है, उस अवधी में जब सुरक्षा बलो ने कश्मीर घाटी में उगरवाद पर क्रूर और व्यापक कारवाई की, तो सशेस्त्रो गुरवात अतकालीन राजिक के जम्मुक शेत्र में फैल गया, अब क्या हम कर सकते हैं, किस तरह से हम स्थिती से निपट सकते हैं, देखो पाकिस्तान के साथ बात करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि military कभी नहीं चाहती है कि कश्मीर का मिलिटरी के हाथ में हैं, यह जो प्राइम इनिस्टर्स हैं सब दिखावा है, यहाँ पे military इतनी powerful है कि वो तखता पलट बहुत आसानी से कर सकती, जिसमें मुशर्रफ के बारे में तो आपने सुना ही होगा, military कभी नहीं चाहेगी कि कश्मीर का मुद्दा हल हो, reason, military को अगर आर्मी को अगर अपना relevance बना के रखना है, तो वहाँ पे पाकिस्तानियों के दिमाग में उनकी need या military की पाकिस्तानियों को क्यों जरूरत हो बरकरार रखनी है, इसके लिए भारत हमेशा दुश्मन बरकरार रहना चाहिए, और भारत कैसे दुश्मन बनेगा, अगर कश्मी कश्मीर मुद्दा कभी नहीं सुलज सकता, जब तक वहाँ पे democratic allied government ना आ जाए, actually government जो हाँ आ रही है, अगर लोगतंत्र के मुताबिक नहीं आ रही है, तब तक वहाँ पे कश्मीर मुद्दा बात चीट से तो नहीं सुलजने वाला है, और ये सरकार ये बात समझ चुकी है अधदान्दिस नियंतरन ड्रेखा के पार से एक शेतर में घुसपैट करने के बाद, आतंगवादी पारंपरिक रूप से एक शेतर में दो या तीन दन से अधिक नहीं रुखते हैं, उसके बाद वे पीर पंजाल परवत माला को पार करके दक्षिर कश्मीर के शोपियन में प्रवेश कर जाते हैं, ऑप्रेशन ओल आउट या घाटी में शांती स्थापित करने के लिए सरकार द्वारा शुरू किया गया, आतंगवाद विरोधी अभियान है, इसमें विभिन आतंगवादियों को शॉट लिस्ट किया गया है और उनकी जानकारी एवं स्थान सुरक आमा हमले हुए थे तब बस में चालिस से अधिक लोगों की, चालिस से अधिक जवानों की मृत्ती हो गई थी, जो कॉफिन्स थे, जो बॉक्से आए थे, उसमें बॉडी थी नहीं थी, कुछ देने के लिए था ही नहीं क्योंकि ब्लास्ट हुआ था, तो जब हम बुरहन व को मारा था, आप समझी गए होंगे मैं किस की बात कर रही हूँ, उसमा बिन लादन की बात कर रही हूँ, तो उसमा बिन लादन को अरब सागर में दफनाया गया है, तो रीजन इसके पीछे का क्या है, कि अरब सागर में उसे क्यों दफनाया गया, क्योंकि अमेरिका को पता अरब सागर में उसको दफनाया गया और यहां पर बुरहान वानी की बॉड़ी वापस की गई तो एक तरह से शहादत मिलने की बात कर रहे थे ठीक है तो इसलिए ध्यान रखेगा यह सारी चीज़े बहुत सिंबॉलिक होती है इस हमले के बाद भारती वायू सेना ने बाला को का काम कर रही है सुरक्षा के संदर में उगर्वात का अर्थ है कि अपनी विचारधारा का प्रचार करने के लिए अवैद और हिंसक तरीके को अपनाना तो इनको उगरवादी कहा जाता है उगरवादी अलग अलग लक्शों और अदेशों से प्रेरित होते हैं सितंबर उसका प्रचार करेंगे उनके अनुसार आतंगवाद क्या होता है किसी भी एक ऐसी कारवाई को कहते हैं जिसका उद्देश नागरिकों और गैर लड़ाकों को घायल करना या मारना हो ताकि किसी आबादी सरकार या संगठन को डरा कर उन्हें अपराधियों के खिलाफ कारवा एक उद्देश को बढ़ावा देने की मंशा बताइए मतलब आप चाहे राजनीतिक तोर से करें धार्मेक से करें वैचारिक तोर से करें पर अगर आप ऐसा काम कर रहे हैं तो आप आतंगवादी कहलाए जा सकते हैं समू कैसे लोग मतलब किस तरह के समू या किस तरह के इं आतंगवाद आदी चलो मेंस क्वेश्चन देख लो आतंगवाद क्या है आतंगवाद भारत की राष्ट्रे सुरक्षा को कैसे प्रभावित करता है ठीक है तो इससे रिलेटेद यह मेंस क्वेश्चन आ सकता है जो आप सौल्व करने के कोशिश करेगा I hope आपको क्लास समझ में आई हूँ and I hope as a nagrik आप यह classes follow करके शेर भी करें लोगों के साथ Thank you so much everyone, stay updated